दोस्तों, हमारा आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस जीवन का Final Goal क्या होना चाहिए, इस पर बार-बार अलग-अलग फॉर्म में चर्चा होती है। तो समझ को डेवलप करना है कि संसार में हमारी मांग क्या होनी चाहिए। जब तक जी रहे हैं तब तक सब चीजों की जरूरत है, लेकिन अंत में ये सारी चीजों का थीम क्या है। नमस्कार, सेल्फ अवेकनिंग मिशन से sanjivmalik. दोस्तों, हमारा आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको आप अंत तक जरूर देखेंगे। इसमें हम बात करते हैं आत्मा के उस सर्वोच्च लक्ष्य की, और वो लक्ष्य है परमात्मा की प्राप्ति। इस जीवन का Final Goal क्या होना चाहिए, इस पर बार-बार अलग-अलग फॉर्म में चर्चा होती है। इस जीवन के किस तरीके से ये सफल हो जाए। नरतन पाए यतन कर ऐसा जिससे वो करतार मिले, ऐसी उत्तम जून पदार्थ फिर नहीं बारंबार मिले, ऐसा अनेक संतों के वचनों में आता है। तो समझ को डेवलप करना है कि संसार में हमारी मांग क्या होनी चाहिए। एक तरफ हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बात भी करते हैं कि जीवन से ये मांगो, ये मांगो, ये मांगो, जब तक जी रहे हैं तब तक सब चीज़ों की ज़रूरत है, लेकिन अंत में ये सारी चीज़ों का थीम क्या है, मृत्यु के बाद क्या पाएंगे, ये भी तो समझ होनी चाहिए ना। फाइनली हम कहाँ जाएंगे, ये जीवन किस दिशा में जा रहा है, क्या मैं वो कार्य कर रहा हूं जिसके लिए मुझे ये, ये इंसान का जन्म मिला, क्या मैं वो कार्य कर रहा हूं? अगर कर रहा हूं तो बहुत अच्छा, और नहीं कर रहा हूं तो मुझे फिर से विचार करने की जरूरत है। आप बताएं, क्या आप वो कार्य कर रहे हैं? क्या आपको अंतर में खुशी होती है, आनंद होता है कि आप किसी महान लक्ष्य की प्राप्ति में लगे हुए हैं, और वो लक्ष्य परमात्मा से कम कुछ नहीं हो सकता, ये याद रखिए। गुरुवाणी में, गुरुवाणी में गुरु नानक देव जी महाराज हमें पर मांगने का तरीका बता रहे हैं। फरमाते हैं कि अगर तुझसे परमात्मा से कुछ मांगा ही जाए तो फिर क्या मांगा जाए। फिर कहते, फरमाते हैं कि विण तुध होर जे मंगना, तुझसे तेरे सिवा कुछ भी मांगना, सिर दुखा के दुख। ऐसा लगता है कि जैसे हम दुख ही मांग रहे हैं, अलग-अलग फॉर्म में दुख मांग रहे हैं। अब परमा हो, अब नौकरी मिल जाए, प्रमोशन मिल जाए, शादी हो जाए, ये मकान मिल जाए, प्लाट मिल जाए, विदेश यात्रा हो जाए, डॉलर हो जाए, धन आ जाए, ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए, सब चीज़ें अच्छी हैं अपनी जगह पर। संसार में रह रहे हैं तो डिजायर्स हैं, इच्छाएं हैं कि एक दिल लाखों तमन्ना, उस पर और ज़्यादा हवस, बहुत बहुत डिजायर्स हैं। ये सारी बातें अपनी जगह पर ठीक, लेकिन, लेकिन अंत में लक्ष्य क्या पाया, गोल क्या पाया? नौकरी मिल गई, प्रमोशन हो गया, ये सब खेल चल रहा है, टाइम निकलता चला जा रहा है। काश इन सारी चीजों के साथ-साथ हम अपना काम बना पाएं, हम अपने जीवन का वो सर्वोच्च लक्ष्य भी हासिल करते जाएं। परमात्मा के सिवा अगर कुछ भी और मांगा तो अंत में एक धोखा ही साबित होगा, एक पश्चाताप ही हाथ में लगेगा। ये अच्छे से दिमाग में बिठा लें। सारी बातें ठीक हैं, लेकिन मेन लक्ष्य परमात्मा को प्राप्ति का रहना चाहिए। जैसे मैंने बात कही कि विण तुध होर जे मंगना, सिर दुखा के दुख, देहे नाम संतोखिया। गुरु नानक साहब जी फरमा रहे हैं, देहे नाम संतोखिया, हे परमात्मा, हे परमेश्वर, तू अपना वो पवित्र नाम मेरे हृदय में उतार दे कि उतरे मन की भूख, मेरे मन की भूख समाप्त हो जाए। तो सीधी सीधी वाणी में फरमा रहे हैं कि मन की भूख कैसे उतरेगी, मन की डिजायर कैसे खत्म होगी, क्योंकि इन चीजों के अंदर क्या है कि आप पा सब कुछ लोगे। नौकरी मिल गई, अच्छा तो क्या, आप जरा पूछ के देखिए, प्रमोशन होगी तो क्या, अच्छा, व्यापार चल गया, खूब कमा लिया, विदेश यात्राएं होगी तो क्या, मतलब अंततः क्या? सारी बातें ठीक है, लेकिन लास्ट में कंक्लूजन क्या? कंक्लूजन का समय निकलता चला जा रहा है। अंत में सारी बातें एक धोखा ही साबित होती हैं कि पाया तो सब कुछ, लेकिन फिर क्या? तो परमात्मा के सिवा किसी भी चीज में अगर बहुत प्रीत करी तो अंत में रोना पड़ता है। व्यवहार तो जगत के पदार्थों से करना है, प्रेम परमात्मा से करना है। व्यवहार करना है, व्यवहार के लिए कोई मना नहीं है। संसार प्रेम करने के योग्य नहीं है, वस्तुएं प्रेम करने के योग्य नहीं है, क्योंकि जिससे प्रेम करोगे वैसे हो जाओगे। प्रेम करने के योग्य अगर कोई है तो वो अपना सेल्फ है, आत्मा है। इस ज्ञान को पाना, इस आत्मज्ञान को पाना ये बेहद जरूरी है। अगर अटैचमेंट ही रखनी है तो परमात्मा से रखनी है, अटैचमेंट ही रखनी है, प्रीति ही करनी है, दिल का ख्याल ही जोड़ना है। कर से का, कर से काम करो विधि नाना, कहने वालों ने बड़े सुंदर तरीके से कर से काम करो विधि नाना, मन में राखो कृपा निधाना। मतलब उस कृपा निधान परमात्मा पर अगर हमारी दृष्टि लगी हुई है, फिर संसार के कोई भी कार्य करते हुए हम डिटैच रहेंगे, परेशान नहीं होंगे, दुखी नहीं होंगे। अंत में कंक्लूजन अच्छा निकलेगा जीवन का। अगर अटैचमेंट ही रखनी है तो परमात्मा से रखी जाए, प्रीति ही करनी है तो परमात्मा से की जाए, अगर लड़ाई भी हो तो भी परमात्मा से हो, उलाहना भी हो तो भी परमात्मा से हो, क्योंकि परमात्मा सर्वस्व हो जाए। अच्छा, उलाहना क्यों दे? लोग कहते हैं भगवान को उलाहना दें। अरे इसी बहाने तुम जुड़े तो उसी से रहोगे, उलाहना भी देना है तो उसी को दो, कम से कम उसी के साथ जुड़ाव तो बना रहेगा। ये भी बड़ी बात है, इसमें भी बेड़ा पार हो जाएगा। सबके हृदय में छुपा हुआ है और फिर भी प्रकट नहीं होता। क्या ये उलाहना देने लायक नहीं है? हे परमात्मा, अगर तू सबके हृदय में विराजमान है तो मुझे क्यों नहीं दिखता? मुझे दिखना तो फिर मजा आए। ये उलाहना देने लायक है कि नहीं है? अगर कुछ नहीं भी जीवन में मिला, संसार की चीजों के उलाहने भी उलाहने वैलिड हैं, लेकिन कम से कम आत्मा का कल्याण तो हो, कम से कम परमात्मा की याद अगर बनी होगी तो कल्याणकारी होगा। तो ये कहना बनता है ना कि तू सबके हृदय में छुपा है, प्रकट क्यों नहीं होता? मुझ में इतनी अकल नहीं है, हे प्रभु, मुझ में इतनी अकल नहीं है कि मैं तुम्हें पा सकूं, लेकिन तुम तो सर्वशक्तिमान हो, तुम मुझे क्यों नहीं संभाल लेते? तुम नहीं करुणा करेगा तो मेरा, मेरा क्या होगा? मैं तो भटकता रहूंगा यहां पर इस संसार के भवसागर में भी और चौरासी लाख योनियों में भटकता रहूंगा। इसलिए मैं प्रार्थना करता हूं कि आप मुझ पर, मुझे अपनी ब्लेसिंग दो, मेरी दुर्बुद्धि को हटाओ। तम सोमा ज्योतिर्गमय, हे प्रभु मुझे अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। मांगा है ऋषियों ने, परमात्मा से ही मांगा है। अगर मांगना ही हो तो ये मांगने लायक है। लिखते हैं, दीन दयाल विरद संभारी, हृदय नाथ मम संकट भारी, हरो नाथ मम मूढ़ता भारी, मेरी मूढ़ता को हर लो, मेरी मूर्खता को हर लो। मैं जो आपसे, आपसे आपके सिवा कुछ और मांगता हूं, ये जो बुद्धि है ना, व्यर्थ की बातें मांगने वाली बुद्धि, इस बुद्धि को हर लो। परमात्मा से ये मांगा जाए कि परमात्मा से कहो कि तुम सच्चित, सच्चित आनंद है और मेरी अंतरात्मा मतलब एक है हम दोनों, तो फिर भी ऐसा कैसे हो सकता है कि आपसे, आपसे एक रूप होते हुए भी मैं जड़ पदार्थों की मांग कैसे कर सकता हूं? मेरा मन संसार के विकारों की तरफ अंधे आकर्षण में कैसे लग सकता है आपके होते हुए? तो ये उलाहना परमात्मा को दो और प्रार्थना भी करो कि वो निकाले, और वो निकालेगा, वो परम दयालु है, निकालेगा क्यों नहीं वो। कहो उसे कि हे नाथ, मैं तो पतंगा हूं, मेरा तो अंधा आकर्षण जो है जलाकर मुझे मार देगा संसार की तरफ, लेकिन आप तो दयालु हो, आप मुझे इस, इस दुर्बुद्धि से निकालो, मुझे रास्ता दिखाओ। ये प्रार्थना करने लायक है हर वक्त। अगर आपके हृदय में उसके साथ कनेक्शन बना हुआ ना, तो डेफिनेटली अंत में भी ये कनेक्शन ऐसे ही बना रहेगा और आत्मा का कल्याण जरूर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप सोचो, ये जो पांच इंद्रियां हैं, ये पांचों इंद्रियां बांधने वाली इंद्रियां हैं। पांचों इंद्रियां बांधने वाली इंद्रियां। एक पतंगा जो है वो अंधा आकर्षण करता है, दिए की लौ के प्रति आकर्षित होता है, लास्ट में मर जाता है। और भौरा जो होता है कमल की सुगंधी में आकर्षित होता है, उसे भी, वो भी अंत में मर जाता है। मछली जो है वो स्वाद के प्रति आकर्षित होती है, कुंडे में फंस के मर जाती है। हाथी जो है काम वासना का शिकार होता है, और, और नकली हाथी को पकड़ने वाले लोग इतना विशाल का हाथी जो है नकली हथनी बनाकर रख देते हैं, आगे गड्ढा बना देते हैं, उसके अट्रैक्शन से भागता है उसकी तरफ और गड्ढे में अटक जाता है। इतना विराट विशाल का हाथी जो है उस गड्ढे में पड़ा रहता है, फंस जाता है। उसको आमतौर पे कोई बांध नहीं सकता था, हमारी आत्मा को कोई बांध भी नहीं सकता, लेकिन बंध जाती है। हम हम बंध जाते हैं संसार के स्वादों के कारण, चीज़ों के अट्रैक्शन के कारण बंध के बाद में गुलाम बन जाते हैं एक एक चीज़ के। जिस चीज़ को भी आप मांगते हो वो चीज़ आपको गुलाम बना लेती है, है या नहीं है बताओ। एक पत्नी को आपने बड़े प्यार से पर मांग मांग कर लिया, लव मैरिज करी, लेकिन वो पत्नी क्या आपको गुलाम नहीं बना लेती? एक घर आपने मांग मांग के बनाया, अपनी सारी जिंदगी की कमाई लगा दी, अपनी ईएमआई पे, लोन पे आपने लिया, और लास्ट में क्या आपकी सुरती, आपका ध्यान वहीं पे खींच नहीं जाता? सारा दिन उसी के बारे में, ईएमआई के बारे में सोचते रहते हो कि नहीं सोचते रहते? आसान नहीं है ये, कुछ भी आसान नहीं है। अगर उसी में ही रहते हुए आपके प्राण निकल गए उसी अट्रैक्शन के अंदर, तो क्या अंत में हालत होगी, क्या आप सोच सकते हैं? तो इसलिए बड़े ध्यान से सोचने की जरूरत है। मैं संतों की वाणी से, तुलसी जी की, तुलसीदास जी की वाणी से जिक्र कर रहा हूं कि अली पतंग मृग मीन गज, एक एक रस आंद आंच, तुलसी तिनकी कौन गति जिनको व्यापे पांच। पांच चीजें, मतलब जैसे मैंने भंवरे का उदाहरण दिया, पतंगे का उदाहरण दिया, और जो हिरण का उदाहरण, हिरण जो होता है वो सुनने के लिए आकर्षित होता है, साउंड सुनने के चक्कर में, और मछली जो है और हाथी, ये सब एक एक रस से बंधे हुए हैं। ये सब भी फंस के अपना जीवन गंवा देते हैं। हम पांचों रसों से बंधे हुए हैं। इंसान के अंदर ये पांचों चीजें मौजूद हैं। आंखों का भी रस, कानों का भी रस, सुगंधी भी चाहिए उसको, जीभ का स्वाद भी चाहिए, टच भी चाहिए, स्पर्श भी चाहिए। सारी चीजों से बंधा हुआ ये इंसान कैसे बच पाएगा? केवल ज्ञान के द्वारा, केवल समझ के द्वारा बचा जा सकता है। इसलिए याद रखें, तो इन पांचों विकारों से बाहर आने के लिए परमात्मा से प्रार्थना जरूर करें। जब जब फंस जाएं तो जरूर कहें, दीन दयाल विरद संभारी, हरो नाथ मम मूढ़ता भारी, मम संकट भारी, मेरे संकट हरो, मेरी मूढ़ता हरो और मुझे सन्मार्ग पर लगाओ। तम सोमा ज्योतिर्गमय मृत्युर्मा अमृतम गमय, प्रभु मुझे मृत्यु से अमृतत्व की ओर ले चलो। क्यों मांगा है हमारे शास्त्रों में, क्यों मांगा है? मांग रखी है, और मांग भी बड़ी ऊंची है, बात छोटी नहीं है। इसलिए कोशिश करें जितना हो सके कि अपनी आत्मा के साथ जुड़ें, अपने, अपने ज्ञान के साथ जुड़ें, सत्संग मिलता रहे, आप आत्मा का ज्ञान लगातार होता रहे। आत्मा के सुख से बड़ा कोई सुख नहीं, आत्मा के लाभ से बड़ा कोई लाभ नहीं। ये सारी चीजें हमें अपने आत्मा से जोड़ पाएं, हम अपने आप को जान पाएं। जो संसार के अंदर अशांति, विषाद, भय, चिंता, शोक, ये सारी चीजों के अंदर भी रहते हुए भी अगर हमें परम बोध हो जाए परमात्मा की, संसार तापे तप्ता नाम योग है, परम औषध है। मतलब संसार की इस, इस तपिश के अंदर भी परमात्मा के साथ अगर हम जुड़ पाते हैं तो वो परम औषधि है। किसी तरीके से हम सब कल्याण, हम सब तरह से हमारा कल्याण हो, चाहे कोई रास्ता अपनाएं, कर्म योग अपनाएं, भक्ति अपनाएं, ज्ञान योग अपनाएं, कोई तरीका करें, लेकिन आत्मा का कल्याण हो जाए। इसलिए कोशिश करें जीवन का कल्याण के लिए जो प्रयास कर सकते हैं अभी से कर लें, क्योंकि बार-बार ऐसा नहीं होगा। मैंने अनेक राजा लोगों के बारे में सुना है कि राजा नृग हुआ करते थे, बड़े दान पुण्य करते थे और अपनी खुशामद करने वालों को बड़े इनाम दिया करते थे, लेकिन पूरा जीवन बर्बाद हो गया और मरे तो मरने के बाद गिरगिट बने। गिरगिट जो होता है ना, रंग बदलने वाला गिरगिट, ऐसा शास्त्रों में उल्लेख आता है। ऐसे ही एक राजा अज हुआ करता था, बड़ा प्रभावशाली था, बड़ा ताकतवर था, लेकिन आराम चाहिए, बस मुझे, मैं पड़ा रहूं और लोग मेरी सेवा करते रहें। अजगर का जन्म हुआ उसका, अजगर का जन्म हुआ बन के, ये हमारे शास्त्रों में उल्लेख आता है। ऐसे हिरण से मोह होने के कारण हमारे एक राजा जो हैं वो हिरण के रूप में पैदा हुए, ऐसा हमारे शास्त्रों में उल्लेख आता है। तो इतनी महान इंसान के जन्म को पाकर अगर हम फाइनली संसार में भटके तो क्या पाया। इसलिए प्रयास करें कि ये जीवन जो है, ये आत्मा का कल्याण हो जाए। लोग इसी संसार में आकर मर गए, खप गए, आप भी खप तो नहीं जाएंगे। जिस चीज के को मांग रहे हैं वो आपको अटका तो नहीं जाएगा। मकान बन गया सो क्या, कब तक रहोगे इसमें? इस जमीन पर न जाने कितने आए और गए। अंग्रेज कहते थे जमीन हमारी है, हूण कहते थे जमीन हमारी है, मुस्लिम बोलते थे जमीन हमारी है, हिटलर वाले बोलते थे जमीन हमारी है। कहां गए वो? सब समाप्त हो गए, सब समाप्त हो गए, सब खत्म हो गए। किसकी हुई जमीन? जमीन वहीं की वहीं है, कहने वाले कब्जा करने वाले चले गए। ये प्लाट मेरा, ये मकान मेरा, ये फलाना मेरा, ये ढिमका मेरा। शतरंज बिछी रह जाएगी, खिलाड़ी एक एक करके उठ जाएंगे। इसलिए याद रखें, कोई यहां पर किसी का नहीं बनना। अगर कोई बन सकता है तो आत्मा के ही, अपने आत्मा का ही बन सकते हैं। अंत में जितना भी आप सुंदर सजा लें शरीर को, एक दिन शमशान में लकड़ियां डाल दी जाएंगी और भभक के जला दिया जाएगा। होगा क्या? अगर आत्मा का कल्याण नहीं किया तो अंत में यही हश्र होना है सबका। सब खाक पड़ा रह जाएगा। जब लाद चलेगा बंजारा तब सब खाक पड़ा रह जाएगा। इसलिए याद करना परमात्मा को। भगवान श्री कृष्ण जो फरमा रहे हैं, अंत काले च मामेव स्मरण मुक्त मुक्त्वा क्लेवरम य प्रयाति स मद्भावम याति नास्त्रयति संशय। कि अगर अंतकाल में मेरा स्मरण करते हुए जैसे शरीर को छोड़ता है वो अंत में मुझी को प्राप्त होता है। ये ऐसी विराट चीज जो हमें भगवान फरमा रहे हैं, इसलिए भगवान से मिलने का प्रयास किया जाए। इस बात को अच्छे समझ लें। अगर जीवन को सही ढंग से संभाला तो फिर मां जो संतों की वाणी है, ये, ये पंचभूत काया माटी की माटी में मिल जाएगी, तब भी तुम देख सकोगे तेरी मृत्यु नहीं हो पाएगी। ये आत्मा ही है ब्रह्म अहो, वह तुम ही हो, तुम ही तो अहो। अथ आत्मा शरणम गच्छामि, अवधूतम शरणम गच्छामि।
अच्छे से ये बात तभी समझ में आएगी जब इस आत्मा पर हम कुछ प्रयास करेंगे जुड़ने का। तो मैं उम्मीद करता हूँ बात काफ़ी समझ में आई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you, thank you very much, thank.